हेलो प्रेंट्स वेल्गम बैक तो मैं चैनल में वाशिश और स्वागत आपका मेरी इस यूटुब चैनल में चलिए देखते हैं आज का वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है कैंडल सिप पैटन के ऊपर सिर्फ और सिर्फ कैंडल को देखकर आप किस तरीके से ट्रेड कर सकते हो और प्रॉफिट अपना बना सकते हो ज्यादा आपको नौलेज होने की जरुरत नहीं यह फंडावेंटल टेक्निकल इतना कुछ देखने की जरुरत नहीं सिंपल में आपको इंडिकेटर बताऊंगा बहुत ही इंडिकेटर से और उस इंडिकेटर की थू आप अपना ट्रेट कर सकते हो और बहुत अच्छा प्रॉफिट बना सकते हो चलिए इंडिकेटर के उपर चलते हैं हम कौन सा वो इंडिकेटर होने वाला है तो आपको पता चलेगा पूरा वीडियो को देखना तेभी आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से प्रोसेस किया आपको पूरा वीडियो देखने पर ही पता चलेगा तो चलिए लगा लेते हैं अपना फर्स्ट कैंडल होगा बुलिश कैंडल स्टिक पैटन के उपर मैं आपको बताने वाला हूँ तो सबसे पहले हम यहां पर जो है अपना टाइम प्रेम जो है वो उसे वंडे के उपर सि लेट करके दिखा रहा हूँ यह वंडे का टाइम प्रेम है ठीक है वंडे के टाइम फ्रेम में हमें क्या करना है कि यहां पर इंडिकेटर्स दिख रहा होगा आपको यह इंडिकेटर्स आपको यहां पर दिख रहा होगा तो इंडिकेटर्स पर हम क्या करेंगे एक मिनिट म पर आप ट्रेदिंग व्यूपर अकांट अपना प्रीम उपन कर सकते हो प्रेड वर्जन लेने की ज़रूरत नहीं है तो इंडिकेटर्स में हम लोग देखेंगे इंडिकेटर्स में आपको जाना है और सिंपल यह आपर टाइप करना है बुलिश बुलिश इंगल्फल अ हम पर वाला वर्ज जो है बुलिश इंगल्फिंग आटोमैसिक पैंडिंग pragma आपको आपके चार्ट पर apply कर लेना है इस तरीके से ठीक है अभी यह जो है चार्ट पर अपना apply हो गया है तो इसकी कुछ settings है मैं आपको बता देता हूँ जैसे कि color change करना इसकी settings में आप यहाँ पर जा सकते हो settings में जाने के बाद में आपको दिख रहा होगा कि यह color change करने के लिए दिखा रहा है तो हम लोग यहाँ पर कोई भी color अपना select कर सकते है ब्लैक कर सकते है ग्रीन कर सकते है पर मैं बताता हूँ आपको इसे yellow ही रखना है ठीक है opacity जो यह 100 पर रखना है और इसे cut कर रहना ठीक है तो one day के चार्ड पे गुलिश इंगल फिंग candle लगा लिया है हमने और हम लोग अभी identify करेंगे क्योंकि यह one day की candle है तो एक दिन की एक candle होती है तो आप लोग यह आपर देख पा रहे होगे कि आज के दिन हमें यह candle नहीं मिली है तो हम लोग दूसरा stock देख लेते हैं कि दू candle किस stock पर जाकर बनी है तो हम लोग देखते हैं नहीं मिला तो कोई टेंशन वाले बात नहीं है हम लोग उसे previous days में identify करके फिर देख लेंगे कि किस तरीके से trade मिलता है हमें तो आज के दिन हमें नहीं मिल रही है वो candle किसी की stock के उपर तो हम लोग randomly कोई भी लगा लेते हैं बनी होगी चलो यहाँ पर दिखते है कि यह candle bullish इंगल फिंग यहाँ पर बनी हुई है आप देख सकते हो हमने इसे yellow color दिया है तो yellow color में आपको यह candle दिख रही होगी यह candle है वो तो इस पर trade के से करना है सक्याव इंगल फिंग करना मतलब क्या इंगल करना मतलब क्या कि previous जो ट्रेंड था वो डाउन ट्रेंड था अभी ट्रेंड जो है वो शिफ्ट होने लगा है तो हम क्या करेंगे एक बीरिश कैंडल रेड कलर की यहाँ पर अभी फॉर्म हुई है और उसके दूसरे दिन एक बड़ी सी बुलिश कैंडल उसे क्या कर रही है उसे इंगल्स कर रही है म जो है वो ले रही है तो इसे हम यहाँ पर भी देख पा रहे होंगे यह देखिए एक रेड़ कैंडल बनी और उसके बाद में जाकर एक बड़ी सी ग्रीन कैंडल बनी है ठीक है यह देख सकते हो आप यहाँ पर एक रेड़ कैंडल बनी है और उसके बिलकुल दूसरे ही दिन एक जो है वो बड़ी सी ग्रीन कैंडल बनी अब यह कैंडल जो है न वो यलो दिख रहे हैं आपको क्यूंकि हमने इसे आइडेंटिफाई किया है मतलब चार्ट में लगाया है तो इसलिए यलो दिख यह है ताकि आसानी से आपको पता चल सके कि कौन सी इंगल्फिंड कैंडल बनी है आपको मैं चार्ट में से इंडिकेटर को हटा देता हूं तो आपको पता नहीं चलेगा आपको बिलकुल भी समझ में आएगा कि इतने कैंडल में कौन सी कैंडल बूलिश इंगल्फिंग है है तो इसे इंडिकेटर को लगाने के बाद में हम आइडेंटिफाइब कर सकते हैं आसानी से कोनसी कैंडल इंगल्फिंग कैंडल बनी है बुळीश इंगल्फिंग इसका क्या मिनई हुआ जो red candle बनी थी उसको एक green candle ने ढक लिया है तो आप लोग समझ सकते हो उसे तो इस तरीके का एक bullish बड़ा candle एक छोटे red candle के बाद बनता है तो इसे कहा जाता है bullish engulfing candle तो इस पर अभी trade कैसे करना है मैं आपको बताता हूँ जैसे ही इस candle के उपर ब्रेक आउट दे श्टाउक इस केंडल के ऊपर ब्रेक आउट दे स्टाउक तो आप इसे बाय कर सकते हो, ठीक है, मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, कि कैसे इसे बाय करना है, ठीक है, तो यह आप हम लोग यह कंसिडर कर लेते हैं, कि अपने पास यह है एक बुलिश इंगल्फिंग कैंडल बनी है जो red candle के बाद में एक green candle बनी थी तो इसके breakout पर हमें trade को buy कर लेना है मतलब stock को buy कर लेना है और हमें stop loss रखना है उसी green candle का जो previous bullish इंगल्फिंग चैंडल बनी थी उसी candle का low जो है वो हमें उसके नीचे अपना stop loss रखना है मतलब आपकी entry जो है वो entry इस candle के ऊपर होगी यहाँ पर कई पर आपकी entry होगी और stop loss आपका इस ही area में आपका stop loss होगा तो देख पार होंगे आप लोग एक यह red candle बनी वापस से यह retrace हो गई और 4-5 दिनों में यह candle ने क्या किया अप मुह दिखाना start कर दिया तो आप देख सक एक trade यहाँ पर में गया आपकी buying जो थी वो 217 पर थी और यह stock ने high लगाया है आप देख सकते हो 240 का तो 20 रुपीज का यह मैं आपको मान कर चलता हो कि gain हो चुका है मतलब अगर आपके पास 1000 quantity होती 1k quantity होती तो आपको 20,000 का यहाँ पर profit हो चुका होता मतलब आप multiply कर सकते हो अगर 100 quantity होती है आपके पास तो आपको कितना profit हो जाता 100 multiply by 20 जो भी answer होगा वो आपको यहाँ पर अपना profit हो जाता ठीक है तो यह होगा ही एक candle जिसे आप trade कर सकते हो जो है bullish inglefin candle इसी तरीके से आप selling side में bearish inglefin candle भी trade कर सकते हो तो हम लोग पहले bullish को हटा लेते हैं ठीक है य चलो इसे भी और यहाँ पर indicators में जाकर हम bearish inglefin को यहाँ पर देख सकते हो आप हम लगा लेते हैं और यहाँ पर क्या करते हैं bearish case में setting में जाकर हम लोग color को जो है वो black कर देते हैं ताकि आसाने से हमें identify होच तक है कि कहाँ पर bearish inglefin candle बनी होगी है तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर देखिए कितनी bearish inglefin candle बनी है bearish inglefin candle का meaning exactly bullish inglefin के उल्टा होता है एक बहुत अच्छी रेड ग्रीन कलर की candle बनी होती है और उसी ग्रीन कलर के candle को एक बड़ी इसी रेड कैंडल क्या करती है मतलब आपने अंदर ढाल लेती है मतलब उसे छूपा लेती है देखिए यह एक ग्रीन कलर की candle बनी और एक उसके बाद में रेड कलर की candle बनी यह bearishness दिखाता है मतलब मंदी की तरब सोधा आप बना सकते हो तो इसी तरीके से आप लोग देख पा रहे होंगे कि यह जो है न तो आप लोग देख सकते हो बहुत सारे जगह पर यहाँ पर दिखा है ट्रेंड को हम कंफर्म करने के बाद ही लेंगे तो अभी एक जो यह सपोर्ट यहाँ पर बन चुका था ठीक है और सपोर्ट लेने के बाद में उपर गया स्टॉक वापस से यहाँ पर देख सकते हो आ इतना अच्छी तरीके से मोमेंट किया है नीचे की साइड में तो आप लोग देख पा रहे होंगे तो हमें क्या करना है कि हर एक बीरिश कैंडल को ट्रेड नहीं करना है उसके रिये रूल आप पहले जान लिजिए जो बुलिश इंगल फिन कैंडल है उसे हमें कप ट्रेड कर रिवर्स होने वाला है उपर की साइड में वैसे ही जैसे बीरिश इंगल फिन कैंडल जो है वो स्टॉप के टॉप पर बननी चाहिए यहाँ पर यह एक ग्रीन कलर की कैंडल बनी और यह एक बड़ी सीरेड कलर की कैंडल बनी तो आपको कन्फरम हो जाएगा इसका लोग ब् सकते हो आप देख सकते हो यहाँ पर भी अभी बीरिश इंगल फिन कैंडल बनी हुई है गुंजरा स्टेट पेट्रो में अब यह अगर ट्रेड करना चाहते हो तो आप अभी इस कैंडल पर इनिशेट कर सकते हो और बहुत अच्छा आपको यहां तक का टार्गिट मिल करते हैं मं भूलिश चिक यह आपको सेलेक्ट कर लिना है मंन है और आप मोगों कोई सेटिंग करने की जरूरत महित सब्सक्राइब करने की जरूरत नहीं है आपको कोण सी कैंडल थी और कोण सी कैंडल नैंधों को भी एक रूल है कि इसे भी बॉतम में ही identify करना है तो हम लोग देख लेते हैं दूसरा को अभी इस टॉक में हम लोग देख लेते हैं बाटा इंडिया का इस टॉक है पर यहाँ पर देच सकते हो एक बड़ा आशा ब्ल्यू कलर का बार्या आपर बना है और एच यहाँ पर आपको लिखा हुआ आ रहा है तो इसका का एसा है कि कोई कलर उसे आप मतलब सोचोंगे नहीं कि रेड कलर में बनी गेया, किसी में भी बन सकती है, हैमर कैंडल तो यहाँ देख सकते हो, यहाँ पर एक हैमर रहा में आइडेंटिफाई हुई है, तो इसके हाई पर आपन वाई करेंगे और इसके लोग के आसपास अप तो आप में यह कब बनी थी और इस तरीके से हमें ट्रेड मिला ठीक है यहाँ पर भी बनी थी पर यह बहुत पुरानी बात हो भी अभी लेटेस्ट एक्जामपल में हम लोग देखते हैं कि हैमर कहाँ पर बनी हमें बॉटम में देखनी है हमर बॉटम में बननी चाहिए तो आ दो यहाँ पर बनी होगी चलिए बैंक निफ्ती में देखते हैं इंडेस में भी यहाँ पर भी नहीं नहीं बनी है आपको यह थोड़ा ही तो जब जाके प्रेंड ली हम लोग देखेंगे अभी देखिए यहां पर है मर गैंडल बनी है तो इसका यह था कि पिछला जो जो ट्रेंड था वो जो ट्रेंड था वो नीगिटिव था ठीक है गिर रहा था स्टॉक और उपर जाते टाइम यहाँ पर आपको आइडेंटिफाई हुई हैमर कैंडल तो अभी ट्रेड कब लेंगे जब यह हैमर का हाई क्रॉस करेगा स्टॉक यह जो हाई हैमर का यह क्रॉस करेगा मतलब 3300 के ऊपर अपने को ट्रेड करना है तो इस कैंडल में यहाँ पर आपका ट्रेड हो गया है और जो हैमर बनी है उसका लो आपका स्टॉप लोस गएगा तो देख सकते हो आपको कितना अच्छा ट्रेड यह 3900 तक ले के गया है मतलब आपका बाइंड था 3300 के आसपास और आपको यह ट्रेड लेकर गया है 3900 के आसपास लेकर गया है तो मतलब आप सोच सकते हो कि कितना बड़ा यहाँ पर आपको प्रॉफिट हुआ है चलिए रिस्क रिवर्ड भी हम लोग क्याल्कुलेट कर लेते हैं इसमें तो आप तक का आपको टार्गेट मिला है तो आप देख सकते हो कि 589 पॉइंट्स का आपको यहाँ पर अधाने टोटल गैस में गेन हुआ है तो इस पर आप अपने कॉन्ट्रिटी मॉल्टिप्लाई कर सकते हो तो कितना आपका रिस्क रिवाड रिशो हो गया ठीक है इसी तरीके से आप हैमर को आइडेंटिफाई कर सकते हो तो आज हमने तीन जो है कैंडल स्टिक पैटन यहाँ पर देखे एक तो बुलिश इंगलफिंग और हैमर का रूल में आपको बता देता हो हैमर कभी भी बॉटम में ही बननी चाहिए ठीक है जो आप लोग देखते हो हैमर आपको ब सब्सक्राइब कर दिया तो कोई बात नहीं फिर भी आप देख सकते हो कि ट्रेंड इसने कितना पॉजिटिव दिखाया है यहाँ से क्योंकि यह स्टॉक जो था वो गिर रहा था और उपर जाने वाला था वो ब्रेक आउट देकर भी आपको ट्रेड में अच्छा कासा प्र प्रिवियर फ्रेंड था वह था निगेटिव और नीगेटिव ट्रेंड में ही आपको जो है हैमर यहाँ पर मिल चुका था आप देख सकते हो कि इस हेमर candle बनी है यहाँ पर इसने है इंडिकेट कर दिया है कि है हमेर क्डियों यह बनी है यह बांत का सटाप लॉस हुलद यहीं से उपर हों गया और देख सकते हो कितना बड़ा trend आपको capture करने के लिए मिला है आपका trade buy हुआ था 156 के आसपास buy हुआ था 170 पर आप buy मान कर चलिए और ये गया है 212 के उपर जाकर रुखा है ये stop आप देख सकते हो उसके भी बहुत उपर गया था आप तूरा trend यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ से लेकर और यहाँ तक यह मान लीजिए 200-300 तक गया था ये stop तो आपका risk reward ratio यहाँ पर बहुत ज्यादा बेतर था किसी आपने अगर 2-3 stop loss भी दिये होंगे प्रिवेस ट्रेड के लिए 2-3 stop loss में दिये होंगे छोटे-छोटे तो यह आपका यह एक ट्रेड में ही आपका साड़ा stop loss 84% का गेन आपको यहाँ पर मिल चुका है डाउट्रेड के बाद अगर यह हैमर का कई पर बंद रही है तो आप इसे buy कर सकते हो ठीक है तो bullish इंगल फिंग और hammer के बारे में आज हमने सीखा है तो आप इसे practice कीजिए मैं आपके लिए और ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहूँगा अगर वीडियो आपको अच्छो लग झाल